हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल GET IT CLEAR में। जैसा कि दोस्तों हमें और आपको सबको पता है कि आपका एग्जाम आने वाला है, आप लोग काफ़ी नर्वस भी होंगे, अपनी तैयारियाँ भी कर रहे होंगे। साथ ही साथ गाइज मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम भी उतनी ही मेहनत कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड हम आपको डेली एक ना एक एमसीक्यू सीरीज जिसमें हम टॉप 10 या टॉप 50 या फिर जो ज़्यादा ही बड़ा टॉपिक है देन हम आपको टॉप 50 क्वेश्चंस भी ला के देते हैं गाइज उसी पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड। तो उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए गाइज हम आज आपके लिए OSI Model की क्विज लेके आए हुए हैं, क्योंकि आपने OSI Model से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस अपने ऑलरेडी एग्जाम्स में देखे होंगे या फिर आपको आने वाले एग्जाम्स में भी देखने मिलेंगे गाइज। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जिसमें आपका नेटवर्किंग से रिलेटेड थोड़ा सा नॉलेज चेक किया जाता है। तो गाइज आइए हमारे इस, अ, ट्यूटोरियल के साथ हम आपका, आपको कुछ, अ, टॉप एमसीक्यूज प्रोवाइड कराते हैं एंड आपका कुछ ना कुछ रिवीजन भी हम साथ में ज़रूर करवाएंगे। तो गाइज आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। What does OSI stands for? International Standards Organization, Open Systems Interconnect, Operating Standard, Information, Operating System Interconnection, Open Systems Interface. So guys यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है, बहुत सारे टॉपिक इन्होंने कंफ्यूज करने के लिए दिए हुए हैं, आपको याद रखना है ओपन सिस्टम्स इंटरकनेक्ट जो है वो इसका सही आंसर है एंड OSI Model जो है वो आपका ISO International Organization of Standard Standardization ने आप, आ, बनाया है ताकि आपके वर्ल्ड वाइड आप सब एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकें, सिस्टम्स काम कर सकें एंड डेटा जो है इधर से उधर फ्लो कर सके। नहीं तो अगर ये चीज़ इन प्लेस नहीं होती देन आपको पता है बहुत सारे इश्यूज आते, कोई एक किसी को ब्लेम करता, कोई दूसरे को ब्लेम करता कि वो ऐसा नहीं कर रहा है, वो ऐसा नहीं कर रहा है। लेकिन आईएसओ ने इसको बनाने के बाद एक स्टैंडर्ड सेट कर दिया है जो कि सबको फॉलो करना है एंड जो इसको फॉलो कर रहा होगा वो बिना किसी हिंड्रेंस के अपना नॉर्मल काम कर रहा होगा। Routers operate at which layer of the OSI Model? So guys routers तो आपको पता है फिजिकल डिवाइसेस होते हैं एंड आपको ये पहचानना है कि इनमें से लेकिन किस लेयर पे ज़्यादा काम करते हैं, इनका एक्चुअल फंक्शनिंग किस लेयर पे होता है। गाइज ये होता है आपका नेटवर्क लेयर पे, ध्यान रखें इसको। Bits are packaged into the frames at which layer of the OSI Model? Guys जो आपका डेटा जो होगा, जो बिट्स में होगा, उसको पैकेज में कन-, जो, आ, जो पैकेज में बनाना होता है, मतलब आपको क्या करना होता है जब आप उसको नेटवर्क में सेंड करते हैं तो आपको फ्रेम्स में सेट करना होता है। तो उस जो, उस जो पैकेजिंग का काम करती है वो कौन सी लेयर करती है गाइस? गाइस ये काम करती है आपकी डेटा लिंक लेयर, इसको ध्यान रखें। बहुत सारे क्वेश्चंस में गाइस इसमें कंफ्यूजन होती है, लेकिन आप इस ट्यूटोरियल को ध्यान से रखें एंड इनके नोट्स बना के रख लें कि कौन सी लेयर क्या करती है। मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूंगा कि आप लेयर को लिख लें एंड उसके आगे जो जो हम क्वेश्चंस में देखते जाएंगे कि ये लेयर ये काम करती है, उस लेयर के आगे डालते जाएं एंड लेयर बाय लेयर आप इस OSI Model को तैयार करें। क्वेश्चन बाय क्वेश्चन आप करने जाएंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। ओके गाइस, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following are the benefits of using a layered network model? So guys आपको इन पॉइंट्स में से पहचानना है कि कौन से पॉइंट जो हैं वो सही बैठते हैं OSI Model के रेस्पेक्ट में।
It specifies how changes to one layer must be propagated through the other layers. It facilitates the troubleshooting. It focuses on details rather than general functioning of the networking. It breaks the complex process of networking into more manageable chunks. It allows layers developed by different vendors to interoperate. So guys यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम पॉइंट नंबर थ्री की अगर बात करें, it focuses on the details rather than general functioning of the networking. ये तो जस्ट उल्टा बोल रहा है गाइज, हमारा OSI Model जो है वो नेटवर्किंग को सपोर्ट करने के लिए ही लाया गया है। तो पॉइंट नंबर थ्री तो हमारा बिल्कुल भी नहीं होगा। पॉइंट नंबर वन की अगर बात करें, it specifies how changes to one layer must be propagated through the other layer. So guys ये तो गलत चीज़ है, एक लेयर में अगर आप चेंज करते भी हैं तो दूसरी चेंज, अ, लेयर जो है वो, अ, अनइम्पैक्टेड होनी चाहिए, उसमें ज़्यादा इम्पैक्ट होना नहीं चाहिए अगर आपने किसी भी एक पर्टिकुलर लेयर पे कुछ चेंज किया है तो। तो guys point number two, it facilitates troubleshooting, क्योंकि आपने जैसे उसको लेयर में डिवाइड कर दिया है तो आपको पता चल सकता है कि जिस चीज़ से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है आप उसी लेयर पे जाके चेक करेंगे, आपको सब लेयर पे जाके चेक करने की जरूरत नहीं है। तो ये बिल्कुल सही पॉइंट है। पॉइंट नंबर फोर की बात करें, it breaks the complex process of networking into the more manageable chunks. जैसा कि हमने आपको पॉइंट नंबर टू में बताया कि आपने लेयर्स डिवाइड करके रखी हैं जिससे कि आप इजीली ट्रबल शूट कर सकते हैं कि भाई कौन सी लेयर पे प्रॉब्लम है। तो आपका पॉइंट नंबर फोर भी वही कह रहा है कि आपने इसको छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर दिया है जिससे आपको इजीली पता चल जाता है किस पार्ट में क्या प्रॉब्लम आ रही है। It allows layers developed by different vendors to interoperate, जो कि पॉइंट नंबर फाइव बोल रहा है। तो गाइस बिल्कुल सही बात है कि आपके हर एक लेयर पे ऐसे ऐसी चीज़ें काम कर रही होंगी जो कि हो सकता है कि अलग-अलग कंपनियां बनाती हैं एंड अलग-अलग कंपनियां सप्लाई करती हैं, लेकिन OSI Model में उन सबको एक साथ क्लब करके आपका पूरा का पूरा नेटवर्क जो है वो बिछा दिया जाता है एंड जो अलग-अलग वेंडर से आए हुए प्रोडक्ट्स के साथ भी काम करता है। तो गाइज हमारा जो आंसर होगा वो होगा टू, फोर एंड फाइव। अगला क्वेश्चन देखते हैं guys, the layers of the OSI Model from the top to bot, from the top down are, मतलब टॉप से लेके डाउन तक आपको आना है एंड ओएसआई की कौन-कौन सी लेयर्स हैं आपको पहचाननी है गाइज इन ऑप्शंस में से। सो गाइज पहली लेयर तो अपनी एप्लीकेशन होती है, तो बाकी इस, अ, ऑप्शंस तो आपके गलत हो जाएँगे, तो आपका ए और ई ही वैलिड लग रहा है मुझे। क्या आप इन दोनों में से बता सकते हैं कौन सा सही आंसर है? सो गाइज इसका आंसर होगा A, application layer, presentation layer, session layer, transport layer, network layer, data link layer and सबसे नीचे अपनी होती है फिजिकल लेयर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following operate at the presentation layer. So guys आपको बताना है प्रेजेंटेशन लेयर में इनमें से कौन सी चीजें काम करती हैं। M I D I, F T P, S M T P, T F T P, J P E G. So guys ये जितने भी आपको टी पी टी पी से रिलेटेड हैं ये तो आपको पता होने चाहिए कि ये कुछ प्रोटोकॉल्स हैं जो कि हमारी प्रेजेंटेशन लेयर पे तो बिल्कुल नहीं चलते हैं, ये आपकी ट्रांसपोर्टेशन लेयर पे काम करते हैं। तो मुझे जो दो वैलिड ऑप्शन यहाँ पे दिख रहे हैं वो होगा आपका वन एंड फाइव, मतलब आपका A and E. Sorry guys यहाँ पे थोड़ा नंबरिंग का कंफ्यूजन हो गया है, लेकिन आपका एम आई, अ, डी आई और जे पी ई जी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है वो होगा डी, जिसमें ए एंड ई दोनों मेंशन किया हुआ है।
MIDI and JPG are the presentation layer specifications. ये स्पेसिफिकेशंस होते हैं गाइस, प्रेजेंटेशन लेयर में आपको डिफाइन करने होते हैं। आपको MIDI के बारे में, अगर JPG के बारे में आपको पता है कि these are, this is the standard for the images, लेकिन MIDI जो है गाइस वो क्या होता है, आपके जो इलेक्ट्रॉनिक म्यूजिकल डिवाइसेस होते हैं जब उनको आपस में कनेक्ट करना होता है उसके लिए हम MIDI, अ, अ, प्रेजेंटेशन लेयर स्पेसिफिकेशन का यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following are transport layer protocols. आपको इनमें से बताना है कि जो हमने पिछले क्वेश्चन में कुछ देखे थे उन्हीं के साथ साथ हमने यहाँ पे कुछ और एक्स्ट्रा लिखे हुए हैं और पिछले वाले आपको सब यहाँ पे नहीं दिखेंगे आपको, लेकिन पहचानना है कि ट्रांसपोर्ट लेयर में इनमें से कौन से प्रोटोकॉल्स होते हैं, valid protocols guys. Okay so guys हमारा होता है TCP and UDP. IP हमारा नहीं होता है गाइज, वो किसी और लेयर पे काम करता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो TCP और UDP हमारे ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल्स होते हैं। ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल होता है गाइज TCP, और UDP जो होता है वो यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल होता है। दोनों के गाइज अपने अपने प्रोज एंड कॉन्स होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं TCP is connection oriented protocol whereas UDP is the connectionless protocol. Then वो दोनों कैसे काम करते हैं ये आपको पता चल गया है कि एक में एक कनेक्शन ओरिएंटेड है और एक कनेक्शनलेस है। देन दोनों का क्या यूज़ होता है गाइज ये आपको पता चल जाएगा जब आप इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे। एंड हमारे आने वाले फ्यूचर में हम, अ, OSI Model से रिलेटेड भी काफ़ी ज़्यादा डिटेल्ड आपको tutorials पब्लिश करने वाले हैं, ये चीज़ आप वहाँ से भी गेन कर सकते हैं। Flow control takes place at which layer? So guys इनमें से कौन सी लेयर पे फ्लो कंट्रोल होता है? ये होता है गाइज ट्रांसपोर्ट लेयर पे। अगला क्वेश्चन देखें, encryption takes place at which layer? So guys कौन सी लेयर पे आपका एनक्रिप्शन डिक्रिप्शन का काम देखा जाता है? गाइज ये भी आपका प्रेजेंटेशन लेयर पे ही देखा जाता है, ये ध्यान रखने वाली बात है। Okay, the network layer uses physical addresses to route data to the destination. क्या ये चीज़ सही है गाइज? नहीं गाइज, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि नेटवर्क लेयर जो होती है वो आपका लॉजिकल एड्रेसेस यूज करती है, ना कि physical addresses. Okay, error detection and recovery takes place at which layer? So guys इनमें से कौन सी लेयर पे आपका एरर डिटेक्शन होगा एंड अगर एरर आया होगा तो उसके रिकवरी के स्टेप्स भी वहीं पे परफॉर्म होंगे। सो गाइज ये होंगे आपके ट्रांसपोर्ट लेयर पे। Which layer establishes, maintains and terminates communication between the applications located on the different devices? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइज। सो गाइज ये काम करती है आपकी सेशन। सो गाइज आपको यहाँ पे थोड़ा सा आप इसको गेस वर्क भी कर सकते थे कि अगर हमारे डिफरेंट डिवाइसेज हैं उनके बीच में हमें एक कम्युनिकेशन ओपन करना है, उसको मेंटेन करना है कुछ टाइम के लिए, तो गाइज ये आप रिलेट कर सकते हैं कि जब हम भी किसी चीज़ में लॉगिन करते हैं देन हम एक पर्टिकुलर वेबसाइट के साथ हम अपना एक लिंक, अ, मतलब अपना एक कनेक्शन ओपन कर रहे हैं, कम्युनिकेशन चैनल हम ओपन कर रहे हैं, जब तक हम लॉग आउट नहीं करते हैं तब तक हमारा वो सेशन बना रहता है, उसको हम सेशन बोलते हैं। तो इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं गाइज आप उसको रिलेट कर सकते हैं कि ये हमारी सेशन लेयर ही मैनेज कर रही होगी कि हमारा सेशन ओपन हो गया है इस पर्टिकुलर डिवाइस के साथ, हमें कितनी देर के लिए उसको मेंटेन करना है, and all those information will be stored in the session layer only.
IP is implemented at which OSI model layer? So guys, IP मतलब आपको पता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, ये कौन सी लेयर में इम्प्लीमेंट होता है? ये होता है गाइज नेटवर्क में। आपको पता है कि आईपी एड्रेसेस होते हैं हमारे, तो वो सब जो होंगे आपके नेटवर्क लेयर पे हैंडल होंगे guys. Okay, which layer handles the formatting of application data so that it will be readable by the destination system? So guys, कौन सी लेयर है जो कि एप्लीकेशन डेटा की फॉर्मेटिंग का काम करेगा, जो कि आपके डेस्टिनेशन को, अ, को अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में या फिर रीडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करके भेजेगा? सो गाइज ये भी आपका प्रेजेंटेशन लेयर करता है। जैसा कि मैंने आपको बताया इसमें बहुत सारे स्पेसिफिकेशंस होते हैं। जेपीजी अगर आप एक इमेज भेज रहे हैं देन आप वहाँ पे प्रेजेंटेशन लेयर जो है उसमें एक टैग लगा देगी कि भाई ये जेपीजी टाइप का डेटा है, देन आपके डेस्टिनेशन को पता चल जाएगा कि मुझे इसे इमेज की तरह रीड करना है। अगर आप वहाँ पे कुछ और तरीके का डेटा डाल देंगे देन आपको जो डेस्टिनेशन है वो उसी बेसिस पे पता करता है। तो ये जो टैगिंग करके ये जो स्पेसिफिकेशन बताने का काम करता है ये प्रेजेंटेशन लेयर करता है guys. Okay, which of the following are presentation layer standards? So guys हम प्रेजेंटेशन लेयर की बात कर ही रहे थे कि आप इनमें से पहचान सकते हैं कौन-कौन से हमारे स्टैंडर्ड्स हो सकते हैं, या फिर आप उनको स्पेसिफिकेशंस भी बोल सकते हैं। तो गाइज एम आई डी आई और जेपीजी तो हमने ऑलरेडी देख लिया, आपको बाकी चीज़ें भी पहचाननी है। एंड आप यहाँ पे एक गेस भी कर सकते हैं गाइज। आपको पता है T I F F and M P E G and G I F जो है ये भी एक मेरे फाइल के फॉर्मेट्स होते हैं। तो मतलब ये जो प्रेजेंटेशन लेयर होगी, हो सकता है कि ये ऑब्वियस ही बात है कि फाइल फॉर्मेट्स पे ही काम करके उनको एज ए स्पेसिफिकेशन सेट करके भेजती है डेटा में। तो अगर मेरे पाँचों के पाँचों ही मेरे फाइल फॉर्मेट्स हैं तो ये पाँचों के पाँचों ही मेरे सही आंसर हैं गाइज, एंड ये पाँचों के पाँचों ही हमारे प्रेजेंटेशन लेयर के स्टैंडर्ड्स होते हैं। Packets are found at which layer? So guys I hope ये तो आप लोगों को पता ही होगा। तो गाइज पैकेट्स जो होते हैं वो हमारे नेटवर्क लेयर पे मिलते हैं। The network layer forms frame from the data link layer into the packets. Okay guys, which layer translates between physical MAC address and the logical address? So guys कौन सी लेयर है जो आपके मैक एड्रेसेस, जो आपकी मशीन के फिजिकल एड्रेसेस होते हैं उनको लॉजिकल एड्रेसेस में ट्रांसलेट करने का काम करता है? तो गाइज ये आपका नेटवर्क लेयर करता है। Repeaters and hubs operate at which layer? So guys ये आपके फिजिकल लेयर पे काम करेंगे। Bit synchronization is handled at which layer? Guys कौन सी लेयर पे बिट सिंक्रोनाइजेशन होता है आपका? ये होता है आपका फिजिकल लेयर पे ही। Bridges operate at which layer of the OSI model? So guys ये होते हैं आपके डेटा लिंक लेयर पे। गाइज यहाँ पे लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं कि रिपीटर्स जैसे डिवाइसेस जो होते हैं वो फिजिकल लेयर पे होते हैं, देन ब्रिजेस जो होते हैं वो डेटा लिंक लेयर पे होते हैं। तो आपको इन चीज़ों को बहुत ध्यान में रखना है, इनमें कभी भी कंफ्यूज होकर के गलत आंसर चेक करके नहीं आना है। What are the sub layers of the data link layer? So guys data link layer के जो सब लेयर्स होती हैं क्या आप पहचान सकते हैं कौन सी होती हैं? सो गाइज ये होती हैं MAC and LLC, the media access control and the logical link control. Okay guys, which layer is responsible for the packet sequencing acknowledgements and the request for the retransmission?
सो गाइस जो पैकेट्स हम भेजते हैं वो ज़रूरी नहीं है कि हमने पूरा डेटा जो है वो एक ही पैकेट में भेज दिया होगा। हम डेटा को बहुत सारी फ्रेम्स में छोटा-छोटा करके भी भेजते हैं एंड then वो बाद में क्या होता है उनकी सीक्वेंसिंग की जाती है। हर पैकेट को पता होता है या फिर हर फ्रेम को आप कह सकते हैं पता होता है कि मैं किसके पहले का मतलब मेरे पहले कौन सी फ्रेम गई है एंड मुझे किसके बाद जाना है एंड मेरे बाद कौन से आने वाली है। तो गाइज़ ये सब आपके फ्रेम्स को पता होता है, लेकिन इसकी सीक्वेंसिंग कौन सी लेयर पे हैंडल होती है एंड अगर कोई पैकेट मिस हो जाता है देन उसके रिट्रांसमिशन की रिक्वेस्ट भी कौन सी लेयर करती है। सो गाइज ये आपका ट्रांसपोर्ट लेयर करता है। ट्रांसपोर्ट लेयर का ही काम है कि आपके पैकेट्स को भेजना है एंड उनकी सीक्वेंसी को प्रॉपर मैनेज करके रखना है। सो गाइज हमारे इस नेटवर्किंग या फिर OSI Model की क्विज में आपके लिए इतने ही एमसीक्यूज़ हैं। आई होप आप लोगों को ये हेल्पफुल लगे होंगे, आपका अच्छा खासा रिवीजन हो गया होगा। हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड हमारे चैनल के साथ बने रहें। Thank you.